तो स्वाइप लेफ्ट करते हो तो लेफ्ट में मूव करेगी, अगर आपकी कोई भी वीडियो है या रील है। Xiaomi के HyperOS में नया फीचर कर दिया गया है इंट्रोड्यूस, जिसका नाम है कॉन्टैक्टलेस गेस्चर कंट्रोल, जिसमें आप लोग हवा से ही अपने फ़ोन को कंट्रोल कर पाओगे अपने हैंड्स को वेव करके। जिस फीचर को आप लोग कैसे एक्सेस कर सकते हो यहाँ पे आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पूरा प्रोसीजर, ये किस तरह से वर्क करता है, आप उसे एक्सेस कैसे कर सकते हो, कौन कौन से फ़ोन्स में ये वर्क करने वाला है, इसके पूरी डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। बट उससे पहले गाइज यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये फीचर बहुत हद तक इफेक्टिव और वर्किंग है। बट उससे पहले गाइज इसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं गाइज कि सबसे पहले मैं आपको शो कर देता हूँ कि मेरे फ़ोन में HyperOS ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और मैंने कोई भी थर्ड पार्टी एपीके इसको इंस्टॉल करने के लिए यूज़ नहीं की है। तो HyperOS जिनके फ़ोन में है गाइज मोस्टली उन्हीं में वर्क करने वाला है, बट जिनमें नहीं है वो भी ये मेथड ट्राई करके इसको एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो गाइज, ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आई थी Xiaomi की तरफ से, जहाँ पे उन्होंने ऑफिशियली शो किया था कि ये फीचर वर्क कैसे करता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि ये गेस्चर कंट्रोल हाथ से हो रहा है, डबल टैप करने पर सिलेक्ट हो रहा है, पॉज हो रही है। उसी तरह से गाइज अगर आप लोग हैंड को राउंड मूव करोगे लेफ्ट साइड को तो यहाँ पे कॉल पिक हो जाएगी, लेफ्ट साइड को करोगे तो यहाँ पे कॉल कट हो जाएगी। इसी तरह के काफ़ी सारे गेस्चर कंट्रोल उन्होंने दिखाए थे कि किस तरह से वर्क करते हैं और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा कूल लगते हैं। तो इसे आप लोग कैसे एक्सेस कर सकते हो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। बट उससे पहले गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये वर्क कैसे करता है। तो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो गाइस कॉन्टैक्टलेस गेस्चर्स, जो कि अभी बीटा स्टेज में है, मतलब टेस्टिंग में स्टेज में है। और यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि आपको इसमें कम से कम 15 से लेके 40 सेंटीमीटर अपने हाथ को दूर रखना पड़ेगा। आपके कैमरे, मतलब आपके फ़ोन में जो भी कैमरा होगा उससे ये आपके हैंड की गेस्चर को रिकॉग्नाइज करेगा। ये चीज़ यहाँ पे डिटेल में लिख रखी है। आप लोगों को यहाँ पे बीटा स्टेज में ये फीचर देखने को मिलता है, जिसको इनेबल करने के बाद एक और ऑप्शन इनेबल होता है, नीचे आपको देखने को मिलता है प्ले कंफर्मेशन साउंड। मतलब अगर आप लोग गेस्चर कर रहे हो एक साउंड आएगी जो कि कंफर्म करेगी कि हाँ ये गेस्चर वर्क कर रहा है। तो ये किस तरह से वर्क करता है इसका डेमो भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिसमें अगर हम लोग टैप करते हैं तो ये हमें शो करता है। जैसे कि स्वाइप लेफ्ट करते हो तो यहाँ पे लेफ्ट ये मूव कर जाएगा। ये किस तरह से वर्क करता है इसकी प्रैक्टिस करवाने के लिए यहाँ पे गेस्चर कंट्रोल दे रखे हैं, जो कि आप सभी को पता है कि जब भी कोई नया फीचर आता है तो वहाँ पे प्रैक्टिस के लिए जरूर आता है। तो स्वाइप लेफ्ट करते हो तो लेफ्ट में मूव करेगी। अगर आपकी कोई भी वीडियो है या रील है तो आप लोग सिंपली इसको ट्राई कर सकते हो। ये मोस्टली हॉरिजॉन्टल वर्क करेगी, ये चीज़ इन्होंने बता रखी है। उसी के साथ स्वाइप अप करने पर गाइज ये आपके हाथ को रिकॉग्नाइज करेगा, बट इस पे नीचे आपको वार्निंग देखने को मिलेगी कि 15 से लेकर 40 सेंटीमीटर इसको आपको अपने कैमरे से, अपने फ़ोन से दूर रखना पड़ेगा ताकि आपको हैंड को रिकॉग्नाइज करे और सिंपली आप लोग स्वाइप अप डाउन कर सको। और ओवरऑल गाइज ये फीचर काफ़ी तक एफिशिएंट है और काफ़ी प्रीमियम फीचर है। तो अभी जो प्रीमियम डिवाइसेस है उनमें ये ज़्यादातर देखने को मिलने वाला है। थर्ड हमारा गेस्चर है गाइज यहाँ पे टैप करने का, मतलब अगर आप लोग स्क्रीन पे टैप करोगे हल्का सा हवा में तो यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कर पाओगे, पॉज कर पाओगे, ये चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। लास्ट वाला है गाइज फोन को पिकअप करने के लिए, अगर आप लोग अपने हैंड को लेफ्ट साइड में राउंड घुमाओगे तो यहाँ पे कॉल पिकअप हो जाएगी, और फिर से अगर आप लोग लेफ्ट साइड पे घुमाओगे तो यहाँ पे कट हो जाएगी, जिसकी आप लोग सिंपली यहाँ पे प्रैक्टिस भी कर सकते हो। तो ये चारों के चारों गेस्चर कंट्रोल अभी तक देखने को मिल रहे हैं, फ्यूचर में और भी ऐड किए जाएंगे।
रील्स देखने के लिए आपके लिए बहुत हद तक ये बेनिफिशियल है। तो ओवरऑल जो फीचर है गाइस काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बट ये अभी बीटा स्टेज में है तो इसमें हल्के से लैग देखने को मिलते हैं और कुछ फ़ोन्स में ये वर्क नहीं करेगा। बट ये जो गेस्टर कंट्रोल वाला ऑप्शन है ये आपको देखने को मिलेगा, जिससे आप लोग सिंपली प्रैक्टिस कर सकते हो ताकि फ्यूचर में जब ये आपके फ़ोन में आए तो आप इसे सिंपली एक्सेस कर पाओ। तो ओवरऑल आप इसे इनेबल या डिसेबल करके भी सिंपली प्रैक्टिस कर सकते हो। बट अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस कि क्या आप इसे एक्सेस कर सकते हो कि नहीं, क्योंकि इसको एक्सेस करने के लिए आपके डिवाइस में कुछ रिक्वायरमेंट्स है जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। बट अगर आपके फ़ोन में HyperOS नहीं भी है फिर भी आप इस मेथड को ट्राई कर सकते हो। हो सकता है ये हिडन फीचर आपके लिए हो। बट उससे पहले गाइस अगर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन पे क्लिक करके ना ऑल पे कर दो ताकि आपको जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको मिल जाए। क्योंकि इससे पहले भी मैंने बहुत सारी ट्रिक्स की वीडियो, अपडेट्स की वीडियो, HyperOS के अपडेट्स की वीडियो, कोई भी नई इन्फॉर्मेशन Xiaomi के रिगार्डिंग आती है, HyperOS के रिगार्डिंग आती है, आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर रखी है। तो इसको इनेबल करने के लिए गाइस आपको ज़रूरत पड़ेगी एक्टिविटी लॉन्चर की। अब बहुत सारे लोग क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे सर्च कर लेंगे गेस्चर कंट्रोल। तो मैं यहाँ पे आपको सर्च करके दिखा देता हूँ कि गेस्चर कंट्रोल सर्च करने से कुछ नहीं होने वाला। यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐप्स मिलेगी। तो मैंने कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया इसके लिए। तो सिंपली हम लोग सर्च करते हैं गेस्चर कंट्रोल, कहीं भी कोई भी हिडन फीचर आपको देखने को मिलता नहीं है। गेस्चर नेविगेशन है तो ये बेसिक वाला नेविगेशन है, इसको क्लोज करते हैं तो हमें गेस्चर कंट्रोल देखने को मिलता है। तो ये बस एक बग था, अगर आप लोग फिर से टैप करोगे तो ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है। यहाँ पे कहीं भी आपको कॉन्टैक्टलेस गेस्चर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो अब हम लोग सर्च करते हैं कॉन्टैक्टलेस गेस्चर। अब आपको लगता है गाइस कि मोस्टली यूजर्स ने इसको सर्च करा होगा, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन तो देखने को मिलता है सिस्टम फीचर्स प्लगइन में, बट अगर आप इस पर टैप करते हो ना गाइस तो ये ओपन ही नहीं होगा। इसमें क्या दिक्कत है मैं आपको बता दूं गाइस कि ये फीचर इसके लिए है ही नहीं। तो आप इसे एक्सेस कैसे कर सकते हो, यहाँ पे आपको एक और चीज़ सर्च करनी है। यहाँ पे कहीं भी आपको ये सर्च नहीं करना है कॉन्टैक्टलेस गेस्चर, किसी भी तरह का जो गेस्चर है गाइस वो सर्च नहीं करना है। आपको सिर्फ तीन वर्ड सर्च करने हैं। वो वर्ड है गाइस टी ओ एफ। जी हाँ, सिंपली आप लोग सर्च करोगे T O F, scroll down करोगे, वहाँ पे ऑटोमेटिकली आपको ये फीचर देखने को मिल जाएगा T O F dot gesture control. आप लोगों ने सिंपली इस पर टैप करना है। जैसे ही आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ये फीचर, ऊपर वाला लॉक्ड होगा और नीचे वाला आपको अनलॉक देखने को मिलेगा। आप लोगों ने सिंपली इस पर टैप करना है या फिर इसका एक शॉर्टकट क्रिएट कर लेना है ताकि आप लोग होम स्क्रीन से इसको एक्सेस कर पाओ। तो जैसे आप लोग टैप करते हो आप लोग पहुंच जाओगे इस फीचर पे। अगर आपके फ़ोन के लिए सपोर्टिव होगा तो आपको ये फीचर इस तरह का देखने को मिलेगा। बाकी गाइस मैं आपको क्लियर कर दूं, फीचर बहुत अच्छा है, फ्यूचर में आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा अगर आपके फ़ोन में ये बीटा स्टेज में देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है, जिससे कंफर्मेशन हो जाती है कि फ्यूचर में आपको ये मिलेगा कि नहीं। उसी के साथ ये फीचर्स की प्रैक्टिस आप लोग सिंपली कर सकते हो, किस तरह से वर्क करता है आप लोग खुद भी चेकआउट कर सकते हो। फ्यूचर में जैसे ही आ जाएगा गाइस उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। बाकी मुझे लगता है कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि फ्यूचर में और भी बहुत सारे हिडन फीचर्स आने वाले हैं जो कि मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर कर दूंगा। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।